संयुक्त अरब अमीरात 1971 तक रेगिस्तान का एक बड़े टुकड़े के अलावा और कुछ नहीं था। उसके बाद देश में लग्जरी इंफ्रास्ट्रक्चर में तेज़ी आई और फिर UAE दुनिया के सबसे अमीर देशों में से एक बन गया। UAE की प्रगति समृद्ध तेल और ईंधन संसाधनों के कारण है जो देश में मौजूद है। UAE सरकार ने कुछ दुखद समाचार की घोषणा की। UAE के राष्ट्रपति Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan का 13 मई को तिहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया। कितना दुखद। Sheikh Khalifa ने 2004 में UAE के दूसरे राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभाला था। UAE के पहले राष्ट्रपति 2004 तक पद पर थे और फिर Sheikh Khalifa ने कार्यभार संभाला। वे एक चतुर नेता थे। 2004 से 2014 के बीच शेख ने राजनयिकों, नेताओं और मीडिया कर्मियों से मुलाकात की। 2014 के बाद से उन्हें बहुत कम सार्वजनिक रूप से देखा गया था, क्योंकि 2004 में एक बीमारी के कारण उनके दिल की सर्जरी हुई थी और तब से वे खराब स्वास्थ्य से पीड़ित थे। हाल ही में Sheikh Khalifa का निधन हो गया। UAE ने 40 दिनों के शोक की घोषणा की है और सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों में तीन दिन 13, 14 और 15 मई के लिए काम बंद कर दिया था। सम्मान के तौर पर 40 दिनों के शोक के दौरान ध्वज आधा झुका रहेगा। 2004 में देश के राष्ट्रपति के रूप में पदभार संभालने के बाद Sheikh Khalifa ने UAE को सभी पहलुओं में बढ़ने में मदद की। उन्होंने विभिन्न देशों के अंतर्राष्ट्रीय नेताओं और राष्ट्रपतियों से मुलाकात की और अच्छे संबंध बनाए, जिससे UAE की अर्थव्यवस्था को सबसे अमीर देशों में से एक के रूप में उभरने में मदद मिली। उनके निधन के बाद पूरा विश्व शोक में था। भारतीय प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी राष्ट्रपति Sheikh Khalifa के निधन पर शोक व्यक्त किया। मोदी ने उनकी पिछली मुलाकात और उनके अच्छे संबंध को याद किया।